कि औरतें और बच्चे ऐसे एपिसोड से दूर रहें। तो बात करें, अगर आप सही नहीं कर सकते हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आकर मत बोलिए। Hello friends, welcome to my channel Dimple vlog. तो कैसे हो आप सब लोग? एकदम बढ़िया ना, मस्त ना, वेरी गुड। तो चलिए जी जल्दी से इस वीडियो को आप लोग लाइक कर दो। लाइक करने के बाद भर भर के कमेंट करना बिल्कुल ना भूलना। तो चलिए, कल मैं नहीं आई थी, जाना कहाँ है, यही रुकिए और रुक कर आप वीडियो जरूर देखें और कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर से लिखना। तो मेरे कल के वीडियो जो है नहीं आए हैं अभी, आ, मतलब अभी थर्टीएथ को मैं मैं भी दो वीडियो जो है आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, तो आप लोग देखना जरूर। तो चलिए चलते हैं अपने आज के टॉपिक के ऊपर। तो सबसे पहले देखिए, बहुत खुशखबरी है, इतनी बड़ी खुशखबरी है शायद टाटा बिरला ने भी नहीं सुनाई होगी, अंबानी ने भी नहीं सुनाई होगी, लेकिन चलिए यहाँ पर तो खुशखबरी सुना दी है हमारी झूठी ने। कई लोगों ने बहुत अटकलें लगाई थी प्रेगनेंसी को लेकर, लेकिन फाइनली जो पाँच छः दिन पहले हम लोगों ने टिप्स पर गिनाए थे इन लोगों को कि भूल चुके हो आप ये सब चीज़ें, और उनमें से एक विश जो है पूरी करी है। मे बी पाँच छः दिन पहले की बात है या थोड़े दिन पहले की बात है जब हम लोगों ने टीवी के ऊपर बात करी थी। यहाँ पर गाड़ी लेने की, घर लेने की उतनी खुशी नहीं थी जितने की टीवी लेके खुशी हो गई, क्योंकि हर टाइम पे जो है ना मोबाइल पकड़े रहना भी अच्छी बात नहीं है, क्योंकि मोबाइल पकड़ेंगे तो कमेंट्स रीड करेंगे, कमेंट्स रीड करेंगे फिर हम लोगों को कमेंट जो है वो टर्न ऑफ करने पड़ते हैं, है ना जी। यही वो बात है। आज बहुत बड़ी खुशखबरी हो गई कि फाइनली छिपकली के बाद जो है मोटी बिटिया जो है अब न्यू न्यू चैनल पर जाकर अच्छे से न्यूज़ देख सकेंगे और लाइव भी जो न्यूज़ चलती है वो भी वो देख सकेंगी और अपना कंटेंट जो है वो तैयार कर सकेंगी। ठीक है जी। अब आप लोगों के साथ देखिए एक चीज़ और भी शेयर करना चाहती हूँ कि जहाँ पर जो इतनी परेशानी झेल रहे हैं नंदनपुर वाले, है ना, वहाँ पर खुशखबरियों की अभी वन बाय वन जो है रेल बनाकर लगाने वाली हैं यहाँ पर झूठी। तो आप लोग भी बने रहना यहाँ पे भी वहाँ पर भी, है ना जी। तो चलिए चलते हैं। सबसे पहले तो अब बारी आती है, सबसे पहले तो बात हमने झूठी के ऊपर कर ली ना, अब बारी आती है पुतन परी की। तो यहाँ पर ये बताना चाहूंगी कि देखिए झूठी ने फोन कॉल करी थी और झूठी ने ये चीज़ जो है क्लियर करी अपने एपिसोड में, लेकिन नन्नू जीजा ने उसके बारे में नहीं बताया। यहाँ पर आज बात होगी नन्नू जीजा की गलतियों पर और पुतन परी को सपोर्ट तो बिल्कुल भी नहीं करेंगे ना पुतन परी को ना नन्नू जीजा को। यहाँ पर किसी एक की बात नहीं होगी, यहाँ पर बात होगी गलतियों के ऊपर। ठीक है जी। और आपको बताना चाहती हूँ कि देखिए जहाँ पर शादी की इतनी जल्दबाजी थी, किसको थी आप लोगों को पता है, शादी दोनों ओर से हुई है, है ना। कहीं ये तो नहीं था कि पुतन ने जो है शादी कर ली अकेले ही, है ना। नन्नू जीजा भी की भी तो सहमति थी ना उस शादी में, जबरदस्ती अपनी फैमिली को मनाया गया था। जब जो भी रिश्ता रहा होगा इनका, या फिर जो भी इन लोगों का आपस में डिसाइड हुआ होगा, लेकिन बात तो यही है कि सबके सामने जो बात आई कि जल्दबाजी में करी गई थी शादी। ठीक है जी।
यहाँ पर शादी जल्दबाजी होती है, फिर वहाँ पर झगड़े भी होते हैं, क्योंकि प्यार जो है, अंडरस्टैंडिंग जो है वो बनी ही नहीं है ना। लेकिन पहले जब अरेंज मैरिज होती थी उसमें प्यार जो है वो बाद में ही होता था ना, लेकिन यहाँ पर तो आजकल के बच्चों को पहले मौका दिया जाता है, तो अंडरस्टैंडिंग जो है वो पहले बननी चाहिए थी आपकी आपस में। देख लेते ना कि आप लोगों की अंडरस्टैंडिंग जो है वो आ, मतलब एक दूसरे को पहचानते हैं आप लोग, है ना। वो चीज़ें नहीं हुई यहाँ पर। यहाँ पर कहीं ना कहीं जो था एक समझौता हो रहा था। जल्दबाजी किसी को चिढ़ाने के लिए, दिखाने के लिए करी गई थी पुत्तन की ओर से, वहीं पर जल्दबाजी जो है करी गई है नन्नू जीजा की ओर से भी, कहीं ना कहीं थोड़ा सा सेल्फिश होते हुए। ऐसे ही कुछ पुत्तन परी ने अपने कल के एपिसोड में भी, परसों के एपिसोड में थोड़ा सा उसने जो है इशारा किया था। चलिए ठीक है, अब यहाँ पर जल्दबाजी शादी तो हो गई, लेकिन बच्चे में भी जल्दबाजी, ठीक है। चलिए बच्चा भी Life में आ गया, लेकिन बच्चा आप लोगों की Life में आ गया तो Life जो है वो बड़ी स्मूथ हो जानी चाहिए थी, आसान होनी चाहिए थी, क्योंकि कहीं ना कहीं आप लोगों के दरमियान जो बेबी आया है वो आप लोगों की आपसी बॉन्डिंग जो है वो मजबूत करता है ना। लेकिन बच्चे ने बोल के तो करवानी नहीं थी आपकी अंडरस्टैंडिंग, या फिर आप लोगों का प्यार, या आपसी समझ जो है वो अच्छे से मतलब कैसे रहते हैं, ये बच्चे ने तो नहीं सिखाना। आप लोग जो जाने की पहले तो पुत्तन परी के ऊपर बात करते हैं कि वो अपने बच्चे को पालने पोसने में ध्यान लगाती, ना कि यहीं पे फोन फोन पर ही चिपकी रहती। लेकिन उसका भी यही कहना कि यहाँ ये मेरा अर्निंग सोर्स है, ये मेरा काम है, मेरा काम है, इसलिए जो है मैं डेली रूटीन आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। आप लोगों ने भी ये चीज़ें नोट करी हैं कि जब तक वो अपने लॉस के यहाँ पर थी डेली उसके एपिसोड जो है वो आते थे, लेकिन जब वो आ जाती है यहाँ पर मी के यहाँ पर तो उसके डेली के एपिसोड जो वो नहीं आ पाते। तो मतलब यही हुआ कि वहाँ काम नहीं था, यहाँ काम बहुत है, है ना। अब बात करते हैं नन्नू जीजा के ऊपर भी। देखिए जो भी अभी दो तीन दिन से मैंने जो देखा है, समझा है, अपने पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पर बोल रही हूँ कि पहले तो मैंने उनको उनके लिए वीडियो बनाई कि अगर आप लोग उनको सपोर्ट करना चाहते हो तो आप उनके वीडियो जो है वो शेयर कर सकते हो, ऐसा मैंने खुद ही बोला है ना। किसी के सुख में तो खड़े नहीं हुए, लेकिन दुख में तो जरूर से खड़े होना चाहिए, है ना। तो चलिए हम लोगों ने अपनी ओर से कोशिश करी है, एक सपोर्ट के लिए बोला है, है ना, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ये चीज़ आती है कि अभी दो दिन से मैं ये वॉच कर रही हूँ कि आप इतना बीमार हो, अभी आपका मन कैसे करता है, या फिर आपका भी अर्निंग ऑफ अर्निंग सोर्स जो है वो यही यूट्यूब है जैसा कि आपने कहा है। लेकिन मैं कहना चाहती हूँ नन्नू जीजा से कि देखिए आप भी अपनी बात पर अटल रहें, जैसा कि आपने पहले भी बोला है कि आपका जो अर्निंग मतलब कि अर्निंग सिर्फ और सिर्फ यूट्यूब के ऊपर ही आप डिपेंड नहीं हो, ठीक है। इससे पहले भी आपका जो खर्चा था या जो भी आपको अच्छी खासी छोटी मोटी जितनी भी आपको अर्निंग होती थी वो कहीं और से होती थी, है ना। तो क्या वहाँ से अर्निंग जो है वो बंद हो गई? अभी जो इनकम ऑफ सोर्स है वो सिर्फ और सिर्फ ये यूट्यूब ही रह गया। तो अगर यही रह गया तो फिर आपका भी यही कहना होगा पुत्तन परी के जैसे कि मेरी तो डेली रूटीन है, मैं हमेशा ही आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ शेयर करता हूँ इसलिए मैं आप लोगों के साथ ये सब चीज़ें जो है वो शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। ठीक है, आप बात कर रहे हो डॉक्टर के गए हो या कैसे, यहाँ पर ये भी दिखाना जरूरी होता है कि आपका कैमरा जो है किसी और ने पकड़ा है, लेकिन एक पेशेंट ही खुद ही उठ उठ के ये सब चीज़ें कर रहा है, बस चलता तो पेशेंट नहीं है, लेकिन चलिए पेशेंट के रिलेटिव जो हैं वो बहुत अच्छे हैं, वो प्रॉपर उनको सपोर्ट कर रहे हैं, उनका साथ बनकर ढाल बनकर उनके साथ खड़े हैं, है ना। लेकिन बात ये भी आती है कि आपने अभी तक एक बार भी अपने बीवी बच्चे को मिस नहीं किया। सोचने वाली बात है कि आपको सबसे पहले, चलिए मैंने बोला है कि ख्याल आया होगा, लेकिन वो ख्याल जुबान तक नहीं आया। यहाँ पे इसी थ्रू इसी वीडियो के थ्रू मैं एक क्वेश्चन ये वाला छोड़ रही हूँ, क्या आपको ख्याल नहीं आया? अच्छा जी, आप घूमने फिरने गए थे, ये तो आज की बात हो गई। ख्याल मेरा बहुत टाइम से चल रहा है कि जब भी मुझे ये सोच में था कि मेरे से मेरे व्यूअर्स जो हैं, मेरे से आपके जो व्यूअर्स हैं वो पूछते हैं यहाँ पर आकर ये बात करते हुए, मेरी वाईटी फैमिली को तो चलिए पता ही है, लेकिन उनके दिलों में भी ये क्वेश्चन है, ये सवाल है कि जब घूमने के लिए आपका जाना हुआ था तो उस दिनों में भी आपने एक बार भी जिक्र नहीं किया था अपने बच्चे का कि मैंने उसके लिए ये चीज़ें ली हैं, क्योंकि एक छोटे से छोटी क्लिप जो है वो आप शूट करते हो तो नहीं की, तो आपने ये वाली क्लिप जो है वो बिल्कुल भी दिखाई नहीं है, किसी के साथ शेयर नहीं की है। और यहीं पर ये बातें रुकती नहीं है, बातें यहाँ पर ये भी आती हैं, व्यूअर्स आप ही के पूछते हैं आकर यहाँ पर, उन उनका ये वाला भी क्वेश्चन है कि जब नन्नू जीजा जो है वो पहुंचे थे अपने बेटे के बर्थडे के सेकंड डे पर, तो उन उस टाइम पर भी उन्होंने एक भी क्लिप नहीं ली थी, लेकिन पुत्तन परी की ओर से ये चीज़ें बोली गई थी। अब बारी आती है इन तीनों को इकट्ठा करके आप लोगों के सामने बात रखती हूँ मैं ये वाली कि जूठी ने अपने एपिसोड में बोला कि मैंने कॉल किया, उसने अपना फर्ज निभाया है, लेकिन यहाँ पर नन्नू जीजा ने वो चीज़ जो है वो नहीं बोली अपने एपिसोड में। और यहाँ और यहाँ पर पुत्तन परी ने भी ये चीज़ जो है वो बिल्कुल से नहीं बताई कि जी हाँ, जो दीदू हैं उन्होंने कॉल किया था और हालचाल लिया था, जहाँ हमारे परिवार में से किसी ने भी हालचाल लिया था। जब परिवार में यही वो बातें होती हैं कि अभी आप रिलेशन में हो तो पड़ोसी का भी बंदा हालचाल लेने चला जाता है, तो मैं पूछना चाहती हूँ कि यहाँ से डीजेगंज वालों की ओर से कोई भी नहीं गया, जहाँ फिर किसी ने कॉल करके भी हालचाल लेना जरूरी नहीं समझा। अच्छा जी, ये तो हो गई अभी की बात। पति पत्नी में किसके घर में झगड़े नहीं होते? होते हैं। बातें जो हैं, तलाक भी होते हैं, Divorce भी होते हैं, बहुत सारी बातें जो हैं बढ़ती भी हैं, कईयों की तो वहीं रुक जाती हैं, रिश्ते जो हैं आगे अच्छे हो जाते हैं, लेकिन सोशल मीडिया पर वो बिल्कुल भी तमाशा नहीं बनाते हैं, है ना जी, वो बातें हैं। लेकिन यहाँ पर ये कहना चाहूँगी कि जब रिलेशन में थे पुतन परी जो है वो अपने इन लॉज के यहाँ पर भी थी, लेकिन उन दिनों में जब उसकी मी जो है सॉरी ननू जीजा की जो माता जी हैं वो बीमार हुई थी, लेकिन उन दिनों में भी जो है डीजेगंज वालों में से कोई भी जो है हालचाल लेने उनका नहीं गया था और उनकी माँ जो है वो बीमार हो गई थी। और यहाँ पर मैं बताना चाहती हूँ कि पुतन परी जो वीकेंड का वार जो है वो तो आप लोगों के सामने ही था, है ना, लेकिन अभी जो है स्टिल वीकेंड का वार जो है वो रुक गया है, वो थम गया है। उसकी वजह यही है कि पुतन परी इस टाइम पर अपनी मी के यहाँ पर है। बेटियों के दो ही दो घर होते हैं, बेटे का घर एक घर है, बेटियों के दो घर होते हैं, एक माँ का घर होता है, एक ससुराल वाला घर होता है उसका, जो कि एक्चुअली में उसका अपना घर होता है, है ना। यहाँ पर मैं ये बताना चाहती हूँ कि पुतन परी की एक बात यहाँ पर मुझे बहुत अच्छी लगी, ये कहते हुए कि वाईटी जो है वो हमेशा के लिए आपका इनकम ऑफ सोर्स नहीं हो सकता, लेकिन यस मेरी माँ की जो है गवर्नमेंट जॉब है, उसके बाद भी उनको पेंशन लगेगी, मतलब सोचना तो हमें पड़ेगा। बिल्कुल सही बात है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि वाईटी ने कुछ नहीं दिया, वाईटी ने तो बहुत कुछ दिया है। यहाँ से अगर आपको अच्छा खासा एक अच्छी खासी रकम मिलती है तो आप उसको सेविंग करके भी तो चल सकते हो ना। कपड़ों पर इतनी बर्बादी करते हो पैसों की, एक एक पैसा जो है जिसको मतलब हाथ लगे होते हैं ना, सब चीज़ें आप लोगों ने भी देखी हैं, कैसे आपने अपनी ज़िंदगी में ज़ीरो से अब तक का सफ़र आपने किया है। तो उस हिसाब से सिर्फ और सिर्फ कपड़ों पे पैसे खर्च करना वो कहाँ की अक्लमंदी है। यहाँ पर मैं एग्जांपल देना चाहती हूँ रणवीर सिंह, आलिया भट्ट का मैं यहाँ पर एग्जांपल देना चाहती हूँ कि एक इंटरव्यू में उन्होंने बोला है कि आलिया भट्ट, किसी ने जिसने भी उसकी इंटरव्यू करी उसने पूछा कि आलिया भट्ट जो है वो कपड़े रिपीट करती है, तो उसने बोला कि यस कपड़े मैं रिपीट करती हूँ, वो सेलिब्रिटी है। उसके बाद भी उसने इतनी अच्छी बात करी कि देखिए कपड़े जो है लिए और डंप कर लिए, तो वो कोई अक्लमंदी की बात नहीं है कि कपड़ों के ऊपर ही सिर्फ और सिर्फ इन्वेस्टमेंट करें। इन्वेस्टमेंट करने के लिए और बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि ज़रूरत में आपके काम भी आ सकती हैं। तो कपड़े जो हैं उनके ऊपर इन्वेस्टमेंट करना सिर्फ और सिर्फ कपड़े पर, वो समझदारी नहीं है। तो अगर आप में समझदारी होगी तो अब बेफालतू के इतने कपड़े जो हैं, जैसा कि दीदू भी अगर मेरे ये एपिसोड देखती हैं तो वो भी समझ ले सकती हैं कि वो जो है बहुत कम रिपीट करती है अपने कपड़े।
तो वही बातें हैं ना, ठीक है, प्रमोशन वीडियोस मिलती हैं, सबको पता है, लेकिन इतने भी नहीं होती कि मतलब आप धड़ाधड़ धड़ाधड़ वो कपड़े आपको फ्री में ही देते रहे हो, है ना, वही बातें हैं। क्या फिर ये वो वाली बात भी है कि पहने दो चार दिन पहने उसके बाद वॉश करे दे दिए, या फिर ऐसे ही दे दिए, है ना, रिटर्न कर दिए, ऐसा भी कुछ है। ऐसा एक में बोला है एपिसोड में दीदू ने, जिसमें बहुत सारी लानतें डाली हैं लोगों ने, बहुत सारी लानतें दी हैं, बोलते हुए नजर आए हैं ये वाली बात कि देखिए आप छी, आप बहुत गंदी हो, आप ऐसा क्यों करते हो, अरे हम लोग भी तो लेते हैं, नहीं साइज में आया तो वापस कर देते हैं, ठीक है ट्राई करते हैं लेकिन वापस कर देते हैं, ये नहीं कि एक दिन पहन के घूम लेते हैं और उसके बाद रिटर्न करते हैं, ये चीज़ें भी तो अच्छी नहीं है, है ना, ये बातें थी। लेकिन बात आज हो रही है गलतियों के ऊपर, तो बात इसलिए हो रही है कि यहाँ पर एक रिश्तेदार जो है वो कमिश्नर निकल आए हैं। तो मैं बताना चाहती हूँ, कमिश्नर के पास आज की तारीख में क्या कोई काम ही नहीं है? उनके पास काम है तो बस ये वाले हमारे एपिसोड जो है वो वॉच करना। तो कमिश्नर को मैं कहना चाहती हूँ, बहुत समझदार हो भैया आप, तभी तो उस लेवल तक पहुंचे आप, है ना। लेकिन पद्म श्री पद ना, ऐसा कुछ अवार्ड है, ऐसा कुछ है नहीं, ऐसा है, ठीक है, पद्म श्री पद्म भूषण अवार्ड जो है वो ऐसे ही कुछ करके है, मेरे को नाम इस टाइम पे सही से मैं प्रोनाउंस नहीं कर पा रही हूँ, है ना। उसके लिए उन्होंने बोला कि अगर आप ऐसे एपिसोड बड़े यूट्यूबर्स पर बनाते रही, पहले तो ये है कि किन के लिए हम बात करते हैं, मैं तो यूथ को एक मैसेज देती हूँ, मैं यहाँ पर तो यूथ को एक मैसेज दे रही हूँ कि अच्छी सोच रखिए, अपने रिश्ते को टाइम दीजिए, ठीक है। अगर रिश्ता आपका बना ही है तो रिश्ते को टाइम दीजिए, और कभी भी सोशल मीडिया क्या किसी और लोगों के सामने भी अपनी बातें मत डिस्कस करें अपनी फैमिली के अलावा, ये हम लोग बोलते हैं यहाँ पर। और उनका कहना है कि आपको आ, मतलब कि आप ऐसे बोलते हो, तो मैं पूछना चाहती हूँ उनके उनसे कि अपनी ड्यूटी छोड़ के अपनी ड्यूटी में आप ये सब बातें कर रहे हो, पहले तो आप फेक I D से आ रहे हो, ऊपर से आप कमिश्नर वर्ड जो इतना हैवी है, जिसके कंधों पर मतलब कितनी जिम्मेदारी है उस स्टेट की, ठीक है, आप वो वर्ड जरूर मतलब कि यूज कर रहे हो, है ना जी। तो ये आपने सोचकर लिखा था या फिर ऐसे लिख दिया था? तो मैंने भी उनको आंसर दिया, लेकिन फिर मेरे को लगा कि नहीं, इनको आंसर देना जो है वो जरूरी नहीं है, क्योंकि कमिश्नर जो हैं जहाँ फिर आज हमारी जो भी गवर्नमेंट जॉब करते हैं वो लोग जो हैं वो इतने फ्री नहीं है, बेशक प्राइवेट जॉब भी जो करते हैं वो भी फ्री नहीं है, आज की तारीख में कोई भी फ्री नहीं है, हम लोग भी फ्री नहीं है जो ये एपिसोड तैयार करती है। और यूट्यूब ने जो अथॉरिटी हम लोगों को दी है ना, तो हम लोग अब्यूज करते हैं ना गलत बोलते हैं, हम लोग सही मैसेज यहाँ से एक कन्वे कर रहे हैं, एक सही मैसेज जो है हम लोग एक पास ऑन कर रहे हैं, लेकिन गलतियां जहाँ पर होंगी, गलत दिखाया जाएगा तो वहाँ हम लोग बोलेंगे उसके ऊपर। तो ऐसा ही किसी ने और ने भी मैसेज किया है ये कहते हुए कि आपके पास क्या कोई और काम नहीं है, या फिर बाकी Reaction चैनल पर भी आप सेम यही लिख कर आ रहे हो। तो मैं बताना चाहती हूँ ये कोई और नहीं है, ये फेक आईडी से आकर डराना धमकाना चाहते हैं। तो मैं हमेशा से कहती आई हूँ कि मैंने अपनी फैमिली के बारे में कुछ नहीं कहा, कभी नहीं कहा, कभी नहीं बताया, लेकिन बताऊंगी जरूर कभी टाइम आने पर। उससे पहले मेरी खुद की पहचान है, मेरी खुद की आइडेंटिटी है। मैं आती हूँ यहाँ, सामने से बात करती हूँ, सामने से बोलती हूँ, ठीक है जी। अगर किसी को थोड़ी भी दिक्कत है तो वो मेरे साथ क्लियर कर सकता है इंस्टा पर, ओके जी। और सेकंड, विद प्रूफ, कभी ऐसा ना हो मैं भी सामने आ जाऊं तो फिर लेने के देने हो जाएंगे, फिर फिर ना कहियो, ओके। मैं यहाँ पर कभी किसी को ना तो नाराजगी दिखाती हूँ ना गुस्सा होती हूँ। हाँ, अपने वीडियोस में मैं खुद होती हूँ, सामने आके बात करती हूँ। पर्दे के पीछे से बात करने की, पर्दे के पीछे से बात करने के बेहद खिलाफ हूँ मैं, ठीक है। सो प्लीज टिके रहे, अपने घरों में रहे। और कहना चाहती हूँ कि सिर्फ और सिर्फ आपको एक ही फैमिली क्यों नजर आती है। मैंने फ्लाइंग बीस्ट के ऊपर, सपना चौधरी के ऊपर, औरों के ऊपर भी बहुत सारी बात करी है, तो आपका उनके बारे में क्या कहना है, है ना जी। चलिए, ये वो बातें हो गई हैं। कोई लोग होते हैं ऐसे जो चाहते हैं कि हमें अटेंशन मिले, हमारे कमेंट्स पर बात हो, तो फिर हम कहते हैं कि लीजिए आपके ऊपर भी हमने बात करी है, आप क्यों परेशान हो रहे हो। सिर्फ और सिर्फ dimplevlogz का ये चैनल ऐसा है, यहाँ पर स्पून को भी फिर से एक बार स्पून कहने को दिल करा है, या फिर मैंने तो कहा था स्पून कहना अच्छा नहीं लगता, तो व्यूअर्स ही बोलेंगे। तो चलिए व्यूअर्स ही रिप्लाई मिलेगा यहाँ से जरूर से, ठीक है। रिप्लाई दे दिया, I hope satisfy हो। लेकिन यहाँ से मैं बताना चाहती हूँ, मैंने वहां पर भी बताया, ये पूछना चाहती हूँ कि कहाँ से आप कमिश्नर हो, ये मुझे यहाँ पे बताना जरूर, विद फोन नंबर और एड्रेस अपना बताना जरूर मुझे, ठीक है। और वाईटी के जो रूल है वो हम यहाँ से फॉलो करते हैं, जो एक्शन लेना होगा वो वाईटी को लेना होगा। लेकिन ये भी पूछना चाहती हूँ कि किस बात पर और किस चीज़ पर वो एक्शन लेंगे, है ना। किसी ना किसी का तो एग्जाम्पल देना होगा। अगर आप एक मैसेज अच्छा दे रहे हो, ठीक है, उसका मैं आपको किसी ना किसी का तो एग्जाम्पल देना होगा। तो यहाँ पर यही है कि अपने घर की लड़ाई खुद यहाँ पर लेके आए ताकि ट्रेंडिंग में जाए, सब मिले हुए हैं, एक से बढ़कर एक है। तो मैं यही बताना चाहती हूँ, नहीं यकीन तो वो भी विद प्रूफ मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कभी ना कभी, और ये चीज़ भी क्लियर करूंगी कि कभी हम लोग किसी एक की बात नहीं करते, जो गलतियां करेगा उसके ऊपर बात जरूर से की जाएगी। और सिर्फ यहाँ मैं ही नहीं, बहुत सारे लोग करते हैं। और एक इटली वाले करके हैं, पंजाबी चैनल है उनका, जो कि काफ़ी वीडियोस बनाते हैं हफ्ते में, मतलब एक दो तो वो बनाते ही बनाते हैं, काफ़ी वायरल रहती है उनकी वीडियो, जो कि बहुत अब्यूज़ करते हैं वो।
अदरवाइज मेरा उन्होंने टेलीफोन नंबर तक दे रखा है वहाँ पर, जहाँ पर मैंने उनको लिखा है कि प्लीज़ आप Reaction दें लेकिन अब्यूज़ ना करें, क्योंकि औरतें भी देखती हैं। अदरवाइज आप थंबनेल पर लिख दिया करो कि औरतें और बच्चे ऐसे एपिसोड से दूर रहें। तो सेकंड उन्होंने जो है अपना टेलीफोन नंबर इटली का दे दिया और ये लिख दिया कि आप प्लीज़ ये मेरा एड्रेस है, ये मेरा टेलीफोन नंबर है। उन्होंने सिर्फ मुझे नहीं बोला, जो लोग एक दो और हैं उसमें बोल रहे, तो उन्होंने उन्होंने उनको भी बोला है कि आप मेरे साथ इस कॉन्टेक्ट आप प्लीज़ अगर इन सब चीज़ों को सही कर सकते हो तो बात करें, अगर आप सही नहीं कर सकते हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आकर मत बोलिए, हमें अपना काम करने दीजिए। तो हम लोग चुप हैं, ठीक है। सबका काम करने का अपना अपना तरीका होता है, अलग तरीका होता है। तो मेरा दिल कर रहा है कि मैं भी उनके साथ बात करूं और बताऊं कि यहाँ से एक गलत मैसेज जो है वो दिया जा रहा है। अच्छा, बड़े यूट्यूबर की बात करी, अरमान मलिक से बड़े यूट्यूबर, यहाँ पर फिर मैं एक चीज़ और पूछना चाहती हूँ, फ्लाइंग बीस्ट से भी बड़े यूट्यूबर, किसकी बात कर रहे हो आप, किनके ऊपर हम बात करते हैं पहले ये दिख लिया करो। और ऊपर से कमिश्नर वर्ड जो है मत यूज़ करना, कमिश्नर के कंधों पर बहुत जिम्मेदारियां हैं और भी बहुत कुछ है ज़माने में करने के लिए, ठीक है। सिर्फ ऐसी फालतू के लोगों के ऊपर मतलब कि एपिसोड देखने के लिए उनके पास टाइम नहीं है। तो चलिए, मेरे ख्याल से मेरा मूड हो चुका है अब अपसेट। तो मिलती हूँ कल एक अच्छे से एपिसोड के साथ। जब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, अपने अपनों का ध्यान रखें, क्योंकि आप हो तो हम हैं।